5.3.2 उत्पादकों की भूमिका एवं जीव भार Role of Producers and Biomass किसी पौधे में सौर उर्जा से प्रकास संस्लेशन द्वारा कार्बनिक योगीकों का बनना एवं उनका संग्रह ही उस पौधे का प्रात्मिक उत्पादन प्राइमरी प्रोडक्शन है प्रती इकाई जमीनी छेत्र के समूचे पौधों का किसी निशित समय पर लिया गया भार कुल प्रात्मिक उत्पादन को दर्शाता है और यही किसी पारसिदिक तंत्र के उत्पादकों का समलिद जीव भार बायमास भी कहलाता है ऐसे ही अन्य पोशक इस्तरों के लिए भी जीव भार ग्याद किया जाता है किसी खादिश शिंखला में एक इस्तर का जीव भार अगले इस्तर के भोजन वा उर्जा का स्रोत होता है हर इस्तर पर कितना भोजन उपलब्द है यह केवल जीवों की संख्या के पिरामिड से ही नहीं वरन जीव भार के पिरामिड से भी पता चलता है धान के खेत और जंगल की संख्या के पारसितिक पिरामिड अलग-अलग है क्या उनके जीवभार के पिरामिडों में भी ऐसा ही अंतर होगा? सोचकर लिखें 5.3.3 जीवभार के पिरामिड पिरामिड ऑफ बायोमास कुछ पारस्थितिक तंत्रों के जीवभार के पिरामिडों के उधारन इस प्रकार है चित्र नौव बह में दर्शाय गए जीवभार के पिरामिड में मनुश्य को क्या तृतिय या दृतिय पोशक इस्तर पर रखा जा सकता है? इस पश्ट करें तीनों पारसितिक तंत्र के जीवभार के पिरामिड में कोई दो समानता लिखें क्या जंगल के जीवभार के पिरामिट के अनुसार उब्भोगता के पहले इस्तर के लिए पर्याप्त भोजन मिल रहा होगा जीवभार का सीधा संबंद भोजन की उपलब्धता से है हम जानते हैं कि हमें भोजन से उर्जा मिलती है जीवभार के पिरामिट को देखकर अनुमान लगाएं कि क्या दृतिय पोशक इस्तर को जितनी उर्जा मिल रही होगी तृतिय या चतुर्थ पोशक इस्तर को भी उतनी ही उर्जा मिल रही होगी प्रत्रम पोशक इस तर से दिती पोशक इस तर तक जीवभार कितना प्रतिशत घटा है हर पिरामिट के लिए अलग-अलग ज्यात करें